Hello guys, आज के इस video में आप जानने वाले हो कि पुष्यमित्र शुंग कौन था, पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना कैसे की, पुष्यमित्र शुंग का यवनों से संघर्ष, पुष्यमित्र शुंग द्वारा दोबारा वैदिक सभ्यता को बढ़ावा देना। आज हम इन सभी बिंदुओं पर बात करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम यह जानने का प्रयास करते हैं कि पुष्यमित्र शुंग कौन था। पुष्यमित्र शुंग मौर्य साम्राज्य के अंतिम शासक बृहद्रथ के सेनापति थे। ऐसा माना जाता है कि मौर्य साम्राज्य के अंतिम शासक बृहद्रथ एक कमजोर एवं अयोग्य शासक था, जिसके कारण इनके सेनापति पुष्यमित्र शुंग उन्हें कभी योग्य शासक नहीं मानता था। बृहद्रथ इतना कमजोर एवं अयोग्य शासक था कि वह जनता का रक्षा करने में असमर्थ था। उनके राज्यों पर अन्य राजाओं द्वारा अपना अधिकार प्राप्त कर लिया था। इसको देखते हुए पुष्यमित्र शुंग ने बृहद्रथ की हत्या कर दी और शुंग वंश की स्थापना किया। पुष्यमित्र शुंग का शासनकाल एक सौ पचासी ईसा पूर्व से लेकर एक सौ उनचास ईसा पूर्व तक मानी जाती है। उसके बाद हम लोग जानने का प्रयास करते हैं कि पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना कैसे की। पुष्यमित्र शुंग ने अपने स्वामी बृहद्रथ की हत्या करके शुंग वंश की स्थापना की थी। यह माना जाता है कि पुष्यमित्र शुंग ने अपने स्वामी बृहद्रथ को सेना का प्रदर्शन देखने के बहाने बुलाया था और उनकी हत्या उसी दौरान कर देता है। लेकिन कुछ तथ्यों से यह पता चलता है कि उस समय भारत पर यवन आक्रमण हुआ। बृहद्रथ यवन आक्रमण को रोकने में असमर्थ था, जिसको देखते हुए पुष्यमित्र शुंग ने भरी सेनाओं के बीच अपने स्वामी बृहद्रथ की सर धड़ से अलग कर दिया, जिसके बाद उनके सेनाओं ने पुष्यमित्र शुंग को अपना राजा घोषित कर दिया। इस प्रकार से पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना की। उसके बाद हम लोग यह जानने का प्रयास करते हैं कि पुष्यमित्र शुंग का यवनों से संघर्ष। पुष्यमित्र शुंग के शासनकाल के शुरुआती दौर में यवन शासक डेमेट्रियस प्रथम से हुआ था तथा इनके शासनकाल के अंतिम दौर में यवन शासक मिनांडर से इनका संघर्ष हुआ था। यह माना जाता है कि इन्होंने यवनों को पंजाब तथा मथुरा से खदेड़ कर बाहर कर दिया। साथ ही कालिदास के पुस्तक मालविका अग्निमित्रम से यह पता चलता है कि यवनों और पुष्यमित्र के पोते के बीच युद्ध हुआ था। ऐसा माना जाता है कि जब अश्वमेध यज्ञ का घोड़ा घूमते घूमते सिंधु नदी के दक्षिण तट तक पहुंच गया था, उसी दौरान यवनों ने उनके अश्वमेध यज्ञ के घोड़े को पकड़ लिया, जिसके परिणाम स्वरूप पुष्यमित्र शुंग के पोते वसुमित्र और यवनों के बीच युद्ध हुआ, जिसमें से इनके पोते वसुमित्र ने यवनों को पराजित कर दिया और पुनः अश्वमेध यज्ञ संपन्न किया। इसके बाद हम लोग जानने का प्रयास करते हैं कि पुष्यमित्र शुंग द्वारा दोबारा वैदिक सभ्यता को कैसे बढ़ावा दिया। ऐसा माना जाता है कि पुष्यमित्र शुंग जब शासक बना उसके बाद दोबारा वैदिक सभ्यता को बढ़ावा दिया, वैदिक सभ्यता को शुरुआत किया। यह एक ब्राह्मण थे, जिसके कारण विद्वानों का यह मानना है कि जब यह शासक बन गया उसके बाद दो अश्वमेध यज्ञ भी कराए थे। कुछ इतिहासकार इन्हें बौद्ध धर्म के कट्टर विरोधी मानते हैं। दिव्यवादन के अनुसार यह कहा गया है कि इन्होंने बौद्ध धर्म के भिक्षुओं का हत्या करवाई थी तथा यह भी घोषणा कर दिया था कि जो व्यक्ति बौद्ध के सिर को लाएगा उन्हें सौ स्वर्ण मुद्रा दिए जाएंगे। इसका मतलब यह है कि इन्होंने एक बौद्ध के सिर के लिए सौ स्वर्ण मुद्रा देने की घोषणा की। लेकिन कुछ इतिहासकार इस बात को नहीं मानते हैं। उनका कहना है कि पुष्यमित्र शुंग जो था वह बौद्ध धर्म का कट्टर विरोधी नहीं था। इन पर जो बौद्ध धर्म के हत्या का आरोप लगा है वह इसलिए लगा है क्योंकि बौद्ध लोग यवनों को समर्थन कर रहे थे और पुष्यमित्र शुंग के यांत्रिक मामलों में हस्तक्षेप कर रहे थे, यानी पुष्यमित्र शुंग के जो आंतरिक रूप से बातें होती थी उनको यवनों को जानकारी दे दी जाती थी, जिसके कारण पुष्यमित्र शुंग ने बौद्ध धर्म पर अत्याचार किया था। इसके बारे में कोई सही प्रमाण नहीं मिला है कि बौद्ध धर्म का इन्होंने हत्या किया था तथा उन पर अत्याचार किया था, क्योंकि बौद्ध ग्रंथ के अनुसार यह कहा गया है कि पुष्यमित्र शुंग ने बौद्ध धर्म पर किसी भी प्रकार से अत्याचार नहीं किया था, क्योंकि अगर उन पर अत्याचार करता तो उस समय बौद्ध धर्म के लिए स्तूप का निर्माण नहीं करवाता। लेकिन इन्होंने उस समय बौद्ध धर्म के लिए कई स्तूपों का निर्माण कराया था। उम्मीद करता हूं कि आप सभी को ये short story समझ में आया होगा। इसके पार्ट टू आने वाला है, जिसमें मैं आपको पुष्यमित्र शुंग के उपलब्धियां के बारे में आसान शब्दों में क्वेश्चन आंसर कराने वाला हूं। साथ ही इनसे संबंधित दस मोस्ट इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को भी बताने वाला हूं। आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल को सब्सक्राइब करने से आपको लाभ यह होगा कि जैसे मैं इसके नेक्स्ट पार्ट को अपलोड करूंगा सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।